हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग जो है after effects में एक Orbit Animation जो है क्रिएट करेंगे। तो पहले मैं आपको animation दिखा देता हूँ क्या animation है, फिर आपको बात करेंगे कि कैसे उसको जो है हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। सो देखिए, ये एक animation है जिसमें कि लाइक ये आपकी अर्थ है, ये आपका मून है, तो मून जो है अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं कैसे इस animation को क्रिएट करना है। तो सबसे पहले हम लोग जो है अपने करंट प्रोजेक्ट को क्लोज कर देते हैं यहाँ पे, उसको डोंट सेव कर देंगे और यहाँ पे एक न्यू कंपोजिशन हम लोग क्रिएट कर लेते हैं और अपने जो भी इलस्ट्रेटर है या जो भी हमारी इमेज है उसको यहाँ पे ले आते हैं। तो मैं यहाँ पे तीन चीज़ें यूज कर रहा हूँ, एक अर्थ है, एक मून है और एक बैकग्राउंड है। सो लाइक मैं तीनों को यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग जो है अर्थ एंड मून को यहाँ पे ले आते हैं अपना जो भी इफेक्ट उसको क्रिएट करने के लिए। तो लाइक ये मेरा मून है, तो पहले डिफाइन कर लेते हैं, ये मून है हमारा। तो मून को हम लोग जो थोड़ा छोटा कर देंगे अर्थ से, लाइक कुछ इस तरीके से। अर्थ का जो बाय डिफॉल्ट साइज है उसको वैसा ही रखते हैं और यहाँ पे इसको ले आते हैं, थोड़ा और छोटा करते हैं, लाइक फोर्टी परसेंट तक इसको छोटा कर देते हैं। तो देखिए हमारा मून यहाँ पे आ गया, हमारी अर्थ यहाँ पे आ गई, जैसे मैंने आपको सैंपल में दिखाया था। उसके बाद में क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे अपने थ्री डी को एनेबल कर देंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब यहाँ पे एक राइट क्लिक करेंगे, न्यू करेंगे और यहाँ पे हम लोग जो है एक कैमरा यहाँ पे जनरेट कर लेते हैं। ओके करेंगे, बाय डिफॉल्ट यहाँ पे कैमरा आ जाएगा। और उसके बाद में हमको क्या करना है, उसके बाद में हमें राइट क्लिक करना है कैमरे के ऊपर में, कैमरे पे जाएंगे और यहाँ पे क्रिएट ऑर्बिट नूल यहाँ पे हम लोग क्रिएट कर देंगे। सो देखिए यहाँ पे ऑर्बिट नूल आ गया है। अब क्या करना है, आपका जो अर्थ है, लाइक लास्ट ये आपका अर्थ है, ये देखिए, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम लोग जो है कर देंगे मैप अपने पेरेंट पिक वेब से जाके नूल वन पे, ठीक है। सो यहाँ पे चलते हैं और अब क्या करेंगे, नूल पे जाएंगे और नूल पे जाने के बाद में आर दबाएंगे तो हमारे पास रोटेशन ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो देखिए जैसे आप इसको रोटेट करेंगे तो आपका मून जो है रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। सो अभी हम इसको रोटेट नहीं करेंगे, तो हम लोग यहाँ पे एक की फ्रेम ऐड करेंगे। की फ्रेम ऐड करने के बाद में जितनी देर के लिए आपको रोटेशन चाहिए, लाइक मुझे पाँच सेकंड के लिए चाहिए, तो मुझे कितना करना है, थ्री सिक्सटी डिग्री इसको रोटेट करना है। तो मैं इसकी वैल्यू को यहाँ पे चेंज करके एक कर दूंगा कुछ इस तरीके से। तो मेरा मून जो है थ्री सिक्सटी डिग्री रोटेट होगा। बट यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, अगर आप इसको देखेंगे तो यहाँ पे ये प्रॉपरली जो है जो है इसका प्रॉपर नहीं आ रहा है यहाँ पे देखिए स्टेज पे जाकर। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम मून जो मून का जो हमारा ऑब्जेक्ट है इसके ऊपर में राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे चलेंगे ट्रांसफॉर्म में और लास्ट ऑप्शन आएगा ऑटो ओरिएंट, इसको कर देंगे हम ऑटो ओरिएंट और यहाँ पे करेंगे ओरिएंट टुवर्ड्स कैमरा। सो अगर अब आप देखेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम थी ये सोल्व हो जाएगी। देखिए अब ये प्रॉपरली रोटेट कर रहा है, बट ये जिस डायरेक्शन में हमको चाहिए उस डायरेक्शन में रोटेट नहीं कर रहा है, ये एक ही इसमें डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है। उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम लोग यहाँ पे इसकी जेड लोकेशन को थोड़ा सा चेंज कर देंगे कुछ इस तरीके से और सेलेक्ट करेंगे जेड रोटेशन को इसको थोड़ा सा टिल्ट करेंगे कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे इसको थोड़ा सा ऊपर कर देंगे कुछ इस तरीके से। ठीक है, आपको प्ले करके दिखाता हूँ। ये देखिए, अब ये अगर आपको लगता है कि ये अभी भी प्रॉपरली नहीं है, जो कि मुझे अभी थोड़ा सा लग रहा है कि प्रॉपरली अभी नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, मैं फिर से इसको थोड़ा सा और ऊपर कर देता हूँ यहाँ से, और थोड़ा सी इसकी पोजीशन को और चेंज कर देंगे कुछ इस तरीके से। तो एक बार फिर से रन करके देखते हैं। ये देखिए, अभी ये बिल्कुल अर्थ के ऊपर से रोटेट हो रहा है, बट इसमें ऑलमोस्ट ये कंप्लीट हो गया। बट इसमें लास्ट में एक प्रॉब्लम और है कि ये एक सेकंड के बाद, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में ये रोटेट नहीं हो रहा है, ये वन टाइम रोटेट हो रहा है। तो इसकी रोटेशन को कंटिन्यूसली करने के लिए हम क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पे चलेंगे वाई रोटेशन के ऊपर में ऑल्ट दबाएंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे कोई कुछ डालने के लिए बोलेगा, तो हम यहाँ पे लिखेंगे टाइम मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक करेंगे तो हमारा टाइम है मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड हो जाएगा। अब मैं इसको प्ले करके आपको दिखाता हूँ। अब ये क्या करेगा, ये कंटिन्यूसली जो है प्ले होता रहेगा। ये अभी थोड़ा सा रेंडर हो रहा है, रेंडर होने में थोड़ा सा टाइम लगा रहा है, बट ये आपको दिखा देगा। ये देखिए, ये कंटिन्यूसली जो है लूप होता रहेगा। अब बात करते हैं अपने बैकग्राउंड की। जैसे मैंने आपको दिखाया था कि तीसरी में जो है बैकग्राउंड है, तो हम अपने बैकग्राउंड को लेके आते हैं लास्ट में यहाँ पे, और इसको जो है एस प्रेस करेंगे, स्केलिंग आ जाएगा। तो इसकी स्केलिंग में ढाई सौ परसेंट कर देता हूँ ताकि ये पूरी स्क्रीन पे कवर हो जाए। अभी भी कवर नहीं हुआ, थोड़ा सा और बड़ा कर देते हैं। तो ये हमारा बैकग्राउंड भी यहाँ पे आ गया है। आप चाहे बैकग्राउंड नहीं चाहें या आप अपना खुद का बैकग्राउंड जनरेट करना चाहे, वो आपकी चॉइस है। तो देखिए कुछ इस तरीके से मूव करेगा। सो इस तरीके से इस बेसिक से आइडिया से आप लोग भी इस टाइप का इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है इस टाइप के इफेक्ट्स की।